मती चार, उसकी एक आयत को मैं पढ़ूँगा, आप उसे सुनेंगे, अपनी बाइबल को खोलेंगे, उसमें लिखा तब आत्मा यिशु को जंगल में ले गया ताकि अबलीस से उसकी परिक्षा हो, वो चालिस दिन, चालिस रात निराहार रहा, तब उसे भूक लगी, तब प परंतू हर एक वचन से जो परमेशुर के मुख से निकलता है, जीवित रहेगा, सब बोलो आमेह, जंगल का मतलब होता है परिक्षाएं, जंगल का मतलब होता है ऐसा स्थान, जहां आपका विश्वास परखा जाएगा, आपको टेस्ट किया जाएगा, आपकी जहां आपकी जैनुइन्टी को परखा जाता है, आप सचे क्रिश्चन हो या नहीं, सिर्फ इसी जंगल में ही पता लग सकता है, और बाइबल कहती जंगल में लेके जाने वाला यिश्व मसी को शैतान नहीं था, बलकि उसी परमेशुर का आत्मा था, जिससे वो जन्मा था परमेशुर की आत्मा ने बाइबल में लिखा, मती में बढ़ते हैं तो थोड़ा अलग लिखा, लुका में बढ़ते हैं, अलग अलग मुस्तकों में बढ़ते हैं, तो उसमें लिखा, forcefully धक्के के साथ पवितर आत्मा ने यिश्व मसी को जंगल के और भेजा, धक्का दिय उसको, force किया उसको, कि तु जा जंगल में ताकि अबलीज से तेरी परिक्षा हो, कई बार परमेशुर आपकी अगवाई करता है इन जंगल के स्थानों में, परिक्षाओं में, सताव में, दुखों में, आपको नीचा करने के लिए नहीं, आपको गरम रखने के लिए, एक नई उन्चाई तक आपको लॉंच करने के लिए, आपको स्ट्रॉंग करने के लिए, आप नाश नहीं होंगे, आप इशुमसी के लहू के साथ खरीदे गए, बाइबल कहते हैं, कि चालिस दिन और चालिस रात वो निरा अहार, यानि कुछ नहीं खाया उस, और लिखा, जब ये चालिस रोजे बीत गए, तब उसे भूख लगी, और परखने वाले ने कहा, ये पत्थरों को बोल ये क्या बन जाएं, चालिस दिन के बाद ही क्यों, तीस दिन के बाद क्यों नहीं, उसे भूख दस दिन के बाद क्यों नहीं लगी, पंद्रा दिन के बाद क्यों लगी चालीस दिन के बाद ही की हूँ लेका जब रोजे बीद गए तो उसे भूख लगी और परकने वाला उसकी परक करने के लिए आया वो कब आया जब चालीस रोजे खतम हो चुके थे और उसको मालूम था कि अब ब्लेसिंग वो सामर्थ वो अभी शेक बहुत नस्दीक है वो सिर्फ इतना नस्दीक था कि यिशुमसी के परक्खे जाने के बाद वो रिलीज होने वाले था यिशुमसी के उपर अगर आप इन अध्यायों को ध्यान से पढ़ें तो बाइबल कहती है कि प्रभी इशुमसी इन रोजों के बाद और इन परिक्षाओं के बाद आत्मा की सामर्थ से भरे हुए वो लोटे यानि इन रोजों में इश्यमसी को सामर्थ मिली थी अभी शेक मिला था और शैतान ये बात जानता था कि 40 रोजे सक्सेस्फुली पूरे हो चुके हैं अब इन्हें खतम कैसे करूँ या मैं इन्हें व्यर्थ कैसे करूँ कई बार जब आप अपने लाइफ के पॉइंट में होते हो आपका ब्रेक्ट्रू नजदीक है आपके ब्लेसिंग बड़ी नजदीक है पर आप देखते हो कि ये क्या हो रहे है ये मुश्किल मुझे क्यों आ रही ये ऐसा मेरे साथ क्यों हो रहे ये ड्रबल अब मुझे क्यों आ रहे है वो इसलिए कि शैतान देख चुक है कि आप ब्लेसिंग सिरुफ अब एक इंच का फासला रह चुक है वो देख चुक है और जब वो देख चुक है वो ये चाहते है कि आप परक में फेल हो जाएं और इसलिए परमेश्वर ने का इंसान अकेली रोटी से नहीं परंदुप परमेश्वर के मुख से निकले एक एक वचन से जीवित रहेगा और इश्यमसी नों से वचन से जवाब देते गए वचन से वो बोलते गए और बाइबल कह दी उसके बाद जब शैटान चला गया इश्यमसी आत्मा की साममर्थ से भरे हुए वापिस लोटे यानि वो डिवाइन परपस वो इश्वरिय काम वो इश्वरिय बुलाहट वो खुदा की योजना जो खुदा ने इश्यमसी के लिए रखी थी वो पूरी हो चुकी थी इसका मतलब अगर आप इश्यमसी के संतान है आपके लिए भी एक प्लैन है परमिश्वर का उसका आपके लिए भी एक दिवाइन योजना है इश्वरिय योजना है वो पूरी कैसे होगी जब आप अपनी परिक्षाओं में सफलता के साथ पास हो जाएंगे और याद रखो जब शैतान सबसे गरम हो आपका ब्रिक्थ्रू सबसे नजदीक है जब आपकी परिक्षा वो बिमारी हो सताव हो गरीबी हो जब टॉप पे चली जाए तो याद रखना मेरी बात अगला दिन आपकी लाइफ का सबसे सुन्दर होगा आपको ये याद रखना है कि जब शैतान पूरे फुल फॉर्म में आपके पीछे आपका ब्रिक्थ्रू बहुत नजदीक है बहुत ज़्यादा नजदीक आपकी सांस से करीब है वो मैं आपको spiritual आपको मैं आत्मिक रिती के साथ बता रहा हूँ आपको prophetic रिती के साथ बता रहा हूँ आपकी testimony आपके करीब आचुके आपको अपको अपनी अंदरूनी आँखों के साथ उसे देखना है आपको इन शरीदिक आँखों से नहीं देखना आपकी टेस्टमनी बहुत करीब है, इसलिए, इसलिए शैतान डरा हुआ है, इसलिए वो घबराया हुआ है, वो आपको डिस्टरेट करना चाहते है, आपको अकरशित करना चाहते है, आपको ध्यान को भटकाना चाहते है, पर आपको आपको कूल रहने है, भी कूल रहने है, कूल, कि testimony बहुत बड़ी आने वाली है आपकी आपने यही बात याद रखने कि 40 दिन के बाद ही क्यों जब उसे 40 दिन के बाद ही भूख क्यों लगी और परखने वाले ने 40 दिन के बाद ही उसे क्यों परखा और आत्मा ने उसे भेजा जंगल में जा और तरी शैतान से परिक्षा ह ऐसा क्यों वैशा क्यों अगर आप यश्यमसी के साथ सिंसीरें सिंसीर हां अगर आप बिलकुल सिंसीर एं आप फेष मे बने रहेंगे और कभी क्वेशे क्वेशन नहीं करेंगे अगर आप सिंसेरैं अगर आपकी वॉक, अगर आपका चाल इश्मसी के साथ अगर सिंसेर हैं, आप questions नहीं करेंगे वैसे ही जब आप अपने mentor के साथ अपने spiritual father के साथ जब sincere होते हैं आप मसा पाते हैं नहीं तो लोग 10 साल रहके भी खाली बैठे हैं क्योंकि जब तक sincerity नहीं आएगी आप जितनी मर्जी दिर खुदा के साथ रह लो या अपने mentor के साथ, coach के साथ रह लो आप कुछ नहीं पासकते हैं आपको sincerity दिखानी खुदा के सामने आमे हैं कि आप genuinely उसको follow कर रहे हैं आप heartly उसको follow कर रहे हैं एक pressure एक दुख एक जटका आपको परमेशों से हटा नहीं सकता अगर शैतान आपको बिमार करने की कोशिश करेगा और आप खड़े रहेंगे तो healing की नदिया में परमेशों बहाएगा अगर वो एक बंदे को आपके खिलाफ खड़ा करेगा और आपकी बेश्दी करेगा खुदा दस लाग खड़ा करके आपकी इज़द करेगा खड़े रहेंगे